चलिए आज बनाते हैं एक unique pakora. नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए सबसे पहले तो पकौड़े के लिए उसका बैटर तैयार करना होता है, तो पहले बैटर ही तैयार करते हैं। इसके लिए मैं एक बाउल को ले लूँगी और उसमें दो बड़े चम्मच मैं बेसन की डाल लूँगी और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच haldi powder, आधा चम्मच मिर्चा पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। मिर्चा भी आप अपने स्वाद के अनुसार ही इसमें डालिए। फिर इसमें ग्रेटेड मैं थोड़ी सी अदरक डाल लेती हूँ, करीब half chammach के बराबर, और फिर इसे मिक्स करती हूँ। फिर इसमें दो चम्मच मैं oil डालूँगी, कोई भी oil जो आप खाती हूँ, और उसके बाद आधे नींबू को मैं इसमें निचोड़ लूँगी और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर दूँगी। अब इसके बाद मैं थोड़ी-थोड़ी पानी करके एक गाढ़ा सा स्मूथ सा बैटर तैयार करूँगी। ये देखिए, तो अभी ये कम है, अभी थोड़ी सी इसमें और पानी डालूँगी मैं। ये डाल लिया मैंने। बहुत ही क्रिस्प पकौड़े बनेंगे और किस चीज़ के पकौड़े हैं ये मैं आपको बस थोड़ी ही देर में बतलाने वाली हूँ। तो ये बैटर करीब करीब तैयार है, लेकिन अभी भी ये गाढ़ी है, थोड़ी सी और पानी डाल लेती हूँ और डाल करके और फिर इसे मिक्स करती हूँ। काफ़ी स्मूथ सा ये बनेगा और काफ़ी टेस्टी होगा। आप इसमें चाहें तो और भी अपने स्वाद अनुसार मसाले मिला सकती हैं, पर ये अच्छा है, इतना ही काफ़ी है। अब मैं किस चीज़ की बना रही हूँ चलिए ये बताती हूँ। मैं इसे ढक करके थोड़ी देर के लिए रख दूँगी। तो ये मैं ब्रेड की बना रही हूँ, लेकिन ये प्योर ब्रेड की नहीं है। ये ब्रेड के किनारे जो अक्सर सैंडविच बनाते समय या कोई और डिश बनाते समय हम काट कर फेंक देते हैं, मैं उसी से ये पकौड़े बनाने जा रही हूँ। ये देखिए, और इस पकौड़े को बनाने के लिए ये जो मैं किनारे को काटूंगी वो टूटना नहीं चाहिए, सिर्फ एक तरफ से ही ये कटा रहेगा। और कटने के बाद इस तरह से मैं इसे गोल शेप दे दूंगी राउंड करके, और एक टूथपिक से इसे टैग कर लूँगी। और इसी तरह से आपको जितने भी पकौड़े बनाने हो इस तरह से आप कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने चाय के लिए थोड़े से बनाए हैं पकौड़े, और इसीलिए बैटर भी मैंने थोड़े से ही बनाए हैं। अब बैटर अब तक मेरा सेट हो चुका है। तो अब मुझे क्या करना है, जो मैंने ये ब्रेड के आउटर पार्ट को काट कर जो गोल बनाया है उसे तलना है। तो एक कढ़ाई को मैंने रख लिया, तेल डालकर गरम कर लिया और इस बैटर में मैं इसे डुबोकर ब्रेड के किनारों का जो मैंने गोल बनाया है उसे डुबो करके और मैं इसे तल लूँगी। मीडियम फ्लेम पर तलना, अदरवाइज़ ये अंदर से क्रिस्प नहीं होगा। और इस तरह से एक बार मैं इसे पलट कर भी अच्छे से तल लूँगी। और ये देखिए, ये तैयार हो गया, लगभग तैयार हो गया। अब मैं इसे निकाल लूँगी और निकाल करके आप इसे अपने मनपसंद चटनी या फिर सॉस के साथ खाएं, चाय के समय खाएं या फिर ऐसे ही छोटी-छोटी भूख में खाएं। तो कैसी लगी मेरी ये रेसिपी ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए। Bye bye friend.